आज मैप के अंतर्गत हम देखने वाले हैं bering strait के बारे में। बेरिंग जलसंधि, बेरिंग जलडमरूमध्य भी इसको बोला जाता है, ठीक है। चूँकि upsc ने 2009 में बेरिंग जलडमरूमध्य से क्वेश्चन पूछा था कि ये कौन-कौन से जो ओशियन हैं उनको कनेक्ट करती है या फिर कौन-कौन से जो महाद्वीप हैं उनको ये अलग करने का काम करती है, ठीक है। तो जो जलसंधि होती है हमेशा ही दो जलराशियों को जोड़ने का काम करती है और इसकी जो शेप है डमरू के समान होती है। ये जो जलराशि आप देख रहे हैं बीच में सकरी है और इसके दोनों जो छोर हैं ऊपर और नीचे वाले जो डमरू के समान फैले हुए हैं। तो नीचे की तरफ हम देख रहे हैं नॉर्थ पैसिफिक ओशियन है और ऊपर की तरफ यदि हम जाते हैं नॉर्थ की तरफ तो आर्कटिक ओशियन पड़ता है। मतलब bering strait आर्कटिक महासागर और प्रशांत महासागर को कनेक्ट करती है। लेकिन ये अलास्का और रसिया, अलास्का हो गया अमेरिका वाला हिस्सा और ये हो गया रसिया का हिस्सा, ठीक है। इसका मतलब ये हो गया ये एशिया वाले हिस्से को अमेरिका वाला जो नॉर्थ अमेरिका है उसको अलग करने का काम करती है। अब बहुत ज़्यादा खास बातें तो इसके बारे में नहीं पूछी गई थी, खाली मोटी-मोटी बातें पूछी गई थी, इसलिए देखा जाए ना तो हमें बहुत ज़्यादा इसके ऊपर फोकस करने की ज़रूरत नहीं है। लेकिन हमें ये ध्यान रखना है कि कौन-कौन से महासागरों को ये जोड़ रही है और कौन-कौन से महाद्वीपों को ये अलग कर रही है। जलसंधि की जो औसत गहराई है वो 98 से लेकर के 164 फीट, मतलब 30 से लेकर के 50 मीटर है। और बेरिंग जलसंधि का सबसे जो सकरा हिस्सा है वो मात्र 85 किलोमीटर चौड़ा है। अब सोचिए जो खाली जैसे सबसे सकरा हिस्सा आपको दिखाई दे रहा है वो भी 85 किलोमीटर चौड़ा है, मतलब ये बहुत बड़ा हिस्सा है। इसके बाद यदि हम बात करें तो कई सारे यहाँ पर द्वीप समूह भी पाए गए हैं। डायोमेड द्वीप समूह और सेंट लॉरेंस द्वीप समूह बेरिंग जलसंधि में ही पड़ते हैं, ठीक है। यहाँ पर जो सेंट लॉरेंस हो गया, एक और जो द्वीप समूह है जो कि यहाँ पर हमको दिखाई नहीं दे रहा है, इसी जलसंधि में पड़ता है। इसके साथ साथ में यूएस रूस की जो सीमा है बेरिंग जलसंधि के माध्यम से जुड़ी हुई है। ये देखिए इंटरनेशनल डेट लाइन, ये बेरिंग जलसंधि के माध्यम से ही रसिया और अमेरिका के बीच में यहाँ पर विभाजन किया गया है। इसके अलावा थोड़ी सी एडिशनल जानकारी यदि हम देखें तो ये जो जलसंधि है, स्ट्रेट है, इसका नाम पड़ा है विट्स बेरिंग के नाम पर, जो कि एक डेनिश कप्तान थे। 1728 में चैनल के लिए रवाना हुआ था। बेरिंग सागर के पानी का एक हिस्सा आर्कटिक महासागर में जलडमरूमध्य से होकर गुजरता है, लेकिन अधिकांश प्रशांत महासागर में लौट आता है। ये इसकी खास बातें हैं।
दूसरे नंबर की बात यह है, सर्दियों में विभिन्न तूफान इस क्षेत्र से गुजरते हैं और समुद्र लगभग 1.2 मीटर मोटी बर्फ के खेतों से ढक जाता है, चादरों से ढक जाता है। गर्मियों के लिए अभी भी नहर के जो किनारे हैं बर्फ के टुकड़े हमको देखने को मिलते हैं। बताया जा रहा है कि ये जो आइस एज के दौरान समुद्र का जो जल स्तर है सैकड़ों फीट नीचे गिर गया था, जिससे डमलम डल जल डमरू मध्य एशिया और उत्तरी अमेरिका के बीच भूमि पुल में चेंज हो गया है। इससे कुछ लगभग यदि देखें तो 20,000 से 35,000 साल पहले पौधों, मनुष्यों और जानवरों के एक महत्वपूर्ण प्रवास के लिए संभावना बन पाई थी। इसकी कुछ कुछ बातें हम देखें हैं कि ज़्यादातर ये जो हिस्सा है, अब चूंकि हम एकदम नॉर्थ की तरफ चले गए हैं इसलिए ये हिस्सा बर्फ़ से ढका रहता है, मतलब एकदम ठंडा एरिया है ये। वहीं हिस्ट्री की यदि हम बात करें तो कुछ साक्ष्यों से पता चला है कि साइबेरिया और अलास्का के बीच में जैविक संबंध है। ये माना जाता है कि ये जो पुल है लगभग 11,000 साल पहले तक खुला रहा था। और ये जो एरिया है यहाँ पर हमको टुंड्रा झाड़ियों का विस्तार देखने को मिलता है, जिसमें चराई करने वाले जानवरों के लिए उतना ज़्यादा भोजन नहीं मिल पाता है। लेकिन कुछ वैज्ञानिकों का मानना है कि बाइसन और मैमथ के लिए यहाँ पर कुछ वनस्पति मौजूद रही होगी। द्वीप में तो हम देख चुके हैं कि यहाँ पर कई सारे द्वीप हैं, ठीक है, जिसमें सेंट लॉरेंस हमें याद रखना है और एक और नाम हमको याद रखना है डोमिसस, डियोमेडस। ये दो नाम हमको याद रखना है क्योंकि ये इसी जलसंधि में लोकेटेड हैं। इसके अलावा यहाँ से एक इम्पॉर्टेंट पॉइंट निकल करके ये सामने आता है, ये जो bering strait है, बेरिंग की जो जल संधि है और ये जो है जो इंटरनेशनल तिथि रेखा है ना, अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखा के एकदम पैरेलल में पड़ती है। तो ये पॉइंट भी हमको ध्यान रखना है कि कौन सी जल संधि ऐसी है जो कि अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखा जो कि लंदन की ग्रीनविच से होकर के गुजरती है उसके पैरेलल में इसकी लोकेशन है। इसके साथ साथ में कुछ और फैक्ट ऐसे हैं जैसे कि विश्व की सबसे बड़ी, सबसे चौड़ी जल संधि, सबसे चौड़ी जल संधि कौन सी है? जल, डेविस जल संधि।